अभी वर्तमान परिवेश में हम आ, आ, सब लोगों से जब बात करते हैं तो प्रत्येक घरों में बात करते हैं, समाज में बात करते हैं, तो एक ही बात उभर कर सामने आ रही है कि धीरे धीरे हम संवेदनहीन होते जा रहे हैं। अब संवेदनहीन होते जा रहे हैं, माँ बाप के प्रति एक दायित्व नहीं निभा रहे हैं बच्चे, पति पत्नी का रिलेशन ख़त्म हो रहा है, भाई भाई में झगड़ा हो रहा है, बहन का कोई मूल्य नहीं रह गया है, लोग क्रूर और आक्रामक होते जा रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा सवाल उभर कर सामने आया है। मैंने ये देखा कि नेट पे छोटे छोटे बच्चे जो गेम खेलते हैं उसमें क्या है, हिंसा, लड़ाई, मार काट के अलावा कुछ नहीं है जो हम बच्चों को आज परोस रहे हैं, जो जिसको हम गेम बोलते हैं, खेल बोलते हैं, उसमें वो वहाँ उसको मार रहा है, वो गोली चला रहा है, वो किस तरह से अपने को बचा रहा है, वो सारा आ, सारा गेम इसी तरह का होता है। जो जित अगर हम लगातार हिंसा, आक्रामक और जो विदेशी फ़िल्में आ रही हैं उसमें आजकल तो जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं वो ज़्यादातर विदेशी फ़िल्में देख रहे हैं। उसमें क्या है कि जोम्बो जोम्बो अजीब के अजीब से चेहरे, जीभें निकालना, ये सो मतलब मनुष्य को विकृत रूप जो है, विकृत रूप, संवेदन विहीन रूप लोगों को परोसा जा रहा है। अब इस चीज़ को हम समाप्त नहीं कर सकते हैं, जो चीज़ आ रही है। इतिहास गवाह है कि जो होना होता है, जो वो डेस्टिनी है, वो तो होए होगा ही, लेकिन उसकी रोकथाम कैसे करें। हमेशा बीमारियाँ आती हैं, जिस तरह से बड़ी बड़ी बीमारियाँ आती हैं और उनके वैक्सीनेशन बनाए बनाए जाते हैं, जैसे पोलियो का है, चेचक का है, हैजा का है, तो ये वैक्सीनेशन बनी है। तो ये हम हम लोग एक वैक्सीनेशन पे अपने को कंसंट्रेट किया हम लोगों ने। हम हम लोगों ने कहा कि किस तरह से इस प्रकार की जो आक्रामक प्रवृत्तियाँ हमारे भीतर आ रही हैं समाज से, फ़िल्मों से, फ़िल्मों के माध्यम से, आ, सोशल मीडिया के माध्यम से जो विकृतियाँ हमारे भीतर आ रही हैं उनको कैसे संतुलित किया जाए। सबसे बड़ी बात है संतुलन की। महात्मा बुद्ध ने भी कटुवादिता से हट करके मतलब एक एक तरह से लोगों को एक संतुलित वातावरण देने की कोशिश की। सम्यक वाणी, सम्यक वाक, हमें संतुलित कैसे होना है इसके लिए हमने एक खोज की, शांति कलश। शांति कलश एक एक प्रकार का अभिमंत्रित जल से भरा हुआ कलश है, जिसको हम अगर अपने घर में रखते हैं तो उससे नकारात्मक ताकतें, जैसे हमारे घर में कोई भी आता है, हर व्यक्ति के साथ कुछ ना कुछ चलता रहता है ना, उसके पुरखों का, पूर्वजों का, और नकारात्मक शक्तियाँ किस रास्ते से वो निकल के आया है, कहाँ से आया है। इसीलिए कहते हैं कि जो घर अधिकांश घरों में जूते चप्पल बाहर उतार दिए जाते हैं। तो वो उनके साथ किस तरह की शक्तियाँ आ रही हैं, किस तरह की नकारात्मक शक्तियाँ आ रही हैं, उनको संतुलित करने के लिए एक कलश प्रत्येक घर में होना चाहिए। ये हम हम लोगों का कार्यक्रम है और हम लोग कर भी रहे हैं और लोग अप्रिशिएट भी कर रहे हैं और लोगों को इससे फ़ायदा भी हो रहा है। अगर बच्चों को ये कलश से भरे हुए जल घर में रहते हैं तो एक बच्चा पूछेगा कि मतलब किसी भी धर्म का हो, चाहे सिख हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे चाहे मुस्लिम हो, वो पूछेगा पापा ये क्या है? ये शांति कलश है। शांति कलश कहाँ से आया? ये शांति कलश कलश जो है विष्णु भगवान ने समुद्र मंथन के समय निकाला था। तो एक तरह से एक सनातन धर्म की संस्कृति का जो एक प्रयोग है, एक सनातन धर्म का जो प्रयोग है, मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि सनातन धर्म पूरी तरह से वैज्ञानिक है। तो हमें बच्चों को आ, आ, किस तरह से उनको साइकोलॉजिकली वो कहेंगे, मान लो उनके घर में माता पिता झगड़ा कर रहे हैं तो बच्चे कहेंगे कि हमारे घर में शांति कलश रखा है, आप झगड़ा क्यों कर रहे हैं, झगड़ा कैसे हो रहा हमारे घर में। तो एक मानसिकता बनती है, एक ओरा बनता है, धीरे धीरे वातावरण बनता जाता है वहाँ का वैसा ही, और वो लोग वो लोग धीरे धीरे शांति की बात करना शुरू कर जा कर देते हैं। हम किसी भी चीज़ को किसी भी चीज़ को दबा करके उसको समाप्त नहीं कर सकते हैं। हम किसी भी चीज़ का, जब कोई चीज़ बहुत बड़ी हो जाती है, जैसे आसुरी संपदा बहुत बड़ी हो, हो, हो गई थी समुद्र मंथन के समय, आसुरी संपदा का विकराल रूप था और त्राई त्राई मची हुई थी देवताओं में। तो उस समय भगवान विष्णु ने छल से नारी का रूप धारण किया और छल से उन्होंने आसुरी संपदा को समाप्त किया। जो जो नकारात्मक शक्तियाँ हैं। आसुरी संपदा क्या है? जो इस पृथ्वी के जीव, जंतु, पशु, पक्षी, पर्यावरण इनको नुकसान पहुंचाती हैं, वो आसुरी संपदाएं हैं। क्योंकि ये पृथ्वी जो है, ये स्वर्ग, स्वर्गादपि गरीयसी, मतलब स्वर्ग के बराबर है ये जो पृथ्वी जो निर्माण किया गया है। सारा ब्रह्मांड खोज डाला। अभी वर्तमान में सुनीता विलियम्स वहाँ पे अटकी पड़ी हैं, मतलब इस पृथ्वी के अंश को ढूँढने के लिए कि कहाँ मिलेगा ये हरियाली, कहाँ मिलेगी ये झरिया झरने, कहाँ मिलेगी ये नदियाँ। तो ये, ये इस धरती को चींटी से लेकर और हाथी तक सब लोग इस धरती के एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो इन लोगों को अलग करना, इन इन लोगों को नष्ट करना, ये समाप्त करना, ये आसुरी संपत्ति का संपदा का सूचक है। और आ, वर्तमान में जो आसुरी संपदा है वो हावी होती जा रही है। सुबह हम अखबार पढ़ते हैं, बड़ी से बड़ी दुर्घटना हो जाती है, कई लोग पता चलता है काल कलवित हो गए, एक्सीडेंट में मर गए और हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पहले क्या होता था, एक घटना होती थी तो उस पर फ़िल्में बनती थी, स्टोरी लिखी जाती थी। अब देवदास की स्टोरी ले लो, पुरानी स्टोरियाँ ले लो, राजा महाराजाओं की ले लो, तो इस तरह से कहानियाँ बनती थी। लेकिन आज आज हम लोगों को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, हमारे बच्चों को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। तो ये इस तरह से संवेदन विहीन समाज जो है वो धीरे धीरे नष्ट हो जाता है। क्योंकि संवेदना को जागृत करने के लिए कृष्ण ने एक एक मायावी, एक लावण्यमयी दुनिया बनाई थी, जहाँ सब लोग एक दूसरे को प्यार करें, क्योंकि बिना प्रेम के ये संस्कृति जीवित नहीं रह सकती है जो भारत की है। तो सबसे बड़ी बात है, हम बच्चों पे कंसंट्रेट करते हैं कि बच्चों को हम जो चीज़ें हैं, हम उन चीज़ों को वो इतनी इतनी ज़्यादा तेज़ी से उन पे हावी हो चुकी हैं कि हम उनको रोकने का प्रयास करके भी नहीं रोक पा, पाते हैं। हम खुद आदी हो गए हैं, मोबाइल पे रील देखते रहते हैं, हम अपने को नहीं बचा पा रहे हैं तो बच्चों को कैसे बचाएँगे। तो इसका एकमात्र टोटका है, ये टोटका करें कहेंगे इसको, और वैज्ञानिक प्रयोग है कि आप एक कलश भर करके अपने घर में रखें और बच्चों को इस कलश के बारे में बताएँ और उनको साइकोलॉजिकली उनके दिमाग में भी प्रभाव पड़ेगा और वो उनके दिमाग में एक संतुलन बना रहेगा। वो एक तरह से उसको गेम को गेम की तरह से देखेंगे। क्योंकि अभी मैंने एक फ़िल्म, कई फ़िल्में ऐसी हैं जिनको देखने के बाद आदमी भीतर तक हिल जाता है और वो कई दिनों तक उसके दिमाग में वो फ़िल्में घर किए हुए रहती हैं, वो फ़िल्में काम करती रहती हैं। तो हमारा एक्चुअली हम बहुत ही मनुष्य को भगवान ने संवेदना से भरपूर बनाया है। वो मनुष्य एक संवेदनशील प्राणी है और उसके, उसको वो रिएक्ट होता है। वो जो भी उसके ऊपर आक्रमण होता है, परोसा जाता है, जो भी बात कही जाती है। अभी शांत से शांत व्यक्ति को उकसाओ, उसको गालियाँ दो, उसको चिढ़ाओ, तो वो वो कहेगा मैं मैं तो शांत हूँ, मैं लोभ को क्रोध मोह से मुक्त हूँ। लेकिन वो धीरे धीरे ऐसा लास्ट में समय आएगा, इतना आक्रामक हो जाएगा कि आपको मार देगा, हत्या कर कर सकता है व्यक्ति। मतलब अगर उसको उकसाया जाए तो हमारा दिमाग जो है वो आ, हमारी जो परिस्थितियाँ हैं, इर्द गिर्द जो आ, जो घटनाएँ घटित होती हैं, उससे हमारा दिमाग बहुत रिएक्ट होता है और उसका बहुत बड़ा प्रभाव हमारे जीवन पे पड़ता है। तो इन इन चीज़ों को, घटनाएँ तो हो ही रही हैं, घटनाओं को हम रोक नहीं सकते, लेकिन हम जल से भरा हुआ एक कलश अगर अपने घर में रखते हैं और वो उस कलश को उस कलश के बारे में बच्चों को बताते हैं, तो एक एक संतुलित वातावरण हमारे बच्चों को देगा और संतुलित रहेगा दिमाग, तभी वो लोग कंसंट्रेट हो पाएँगे अपने एजुकेशन पे, पढ़ाई पे आगे बढ़ेंगे। और हमें बच्चों को एक नकारात्मक विचारधारा से मुक्त करना है। उनको ये लगता है कि एजुकेशन का धीरे धीरे महत्व ख़त्म होता जा रहा है। वो लोग कहेंगे कि ये आईटी करके, ये व्यक्ति एमबीए करके रिक्शा चला रहा है, इसका सब्जी बेच रहा है। तो ये इस तरह की नकारात्मक शिक्षा के प्रति नकारात्मक धारणाएँ बच्चों के भीतर आती जा रही हैं। इनको हमको धीरे धीरे सकारात्मक बनाना है, तो पॉजिटिव बनाना है। इसके लिए एक प्रयोग है, तो ये जल का प्रयोग है और आप भी करें अपने घर में और जल रखें और बच्चों को संतुलित करें। धन्यवाद।